नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे what is the major difference between masculinity and feminism, अर्थात वो कौन से प्रमुख अंतर हैं जो नारीवाद को पुरुष तत्ववाद से अलग करते हैं, या हम कह सकते हैं कि वो कौन से अंतर हैं जो feminism को patriarchy से अलग करते हैं। यहाँ हम लिख सकते हैं पुरुष तत्ववाद एक ऐसी अवधारणा है जो पुरुषों को अन्य लिंगों की अपेक्षा श्रेष्ठ मानती है। वहीं दूसरी ओर नारीवाद एक ऐसी अवधारणा है जो स्त्री को पुरुषों के ही समान मानती है तथा स्त्री व पुरुषों के मध्य किसी भी प्रकार के भेदभाव को स्वीकार नहीं करती है। यह पितृसत्ता या पितृतंत्रीय समाज का समर्थन करती है। यह पितृसत्ता या पितृतंत्रीय व्यवस्था का पूर्ण रूप से बहिष्कार करती है। साथियों, हमने जस्ट प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी feminism की, जिसमें हमने समझा था कि ये feminism क्या है और उसी में हमने जाना था कि patriarchy क्या होती है, या जिसे हम पितृसत्ता या पितृतंत्रीय व्यवस्था कहते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। तो अब यहाँ से आप जो है ये वाले जो पॉइंट हैं ये आप पितृसत्ता में भी लिख सकते हैं या patriarchy में भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट, यह समाज में स्त्री व पुरुष के मध्य भेदभाव को बढ़ाती है। इसके विपरीत नारीवाद समाज में विद्यमान स्त्री व पुरुष के मध्य असमानता को कम करने का प्रयास करती है। यह पुरुषों को ज़्यादा अधिकार तथा महिलाओं को उनके अधिकारों से वंचित रखने का प्रयास करता है। नारीवादी विचारधारा स्त्री व पुरुष के समान अधिकारों की मांग करती है। नेक्स्ट, इसमें केवल पुरुष की स्वतंत्रता पर बल दिया जाता है तथा पर्दा प्रथा का समर्थन किया जाता है। नारीवाद पुरुषों की स्वतंत्रता के साथ-साथ महिलाओं की स्वतंत्रता की मांग करता है तथा पर्दा प्रथा का पूर्ण रूप से विरोध करता है। अंत में हम कह सकते हैं कि यह एक रूढ़िवादी धारणा है जो लड़कों को अधिक प्राथमिकता देती है, जबकि नारीवाद एक आंदोलन है जो लड़का व लड़की दोनों को समान महत्व देने की बात करता है। तो साथियों, यही था हमारा आज का टॉपिक। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।